Welcome to our youtube channel sk sankalp, myself SK. कला एवं संस्कृति के हमारे 14 के समथिंग लेक्चर हो चुके हैं। आज हम 15 या 16 लेक्चर होगा हमारा, और 15 से 16 लेक्चर जो हमारे अभी तक हुए हैं उन 15 लेक्चर में हमने जो देखा है वो मध्यकालीन और प्राचीन कालीन, जैसे इतिहास पूरा है, एक प्राचीन, मध्य और आपका मॉडर्न। तो एंशिएंट और मिडिवल के टाइम पीरियड में जो भी भवन बनते थे, जो भी महल बनते थे, जो भी स्तूप बनते थे, व्हाटएवर जो भी बनता था वो हम देख चुके हैं वो किस किस तरीके से बनते हैं। मध्यकालीन की स्थापत्य देख चुके हैं, मतलब कि आर्किटेक्चर, डिज़ाइन घरों के, और आपके प्राचीन काल के भी देख चुके हैं। आज जो देखेंगे आधुनिक के देखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि आधुनिक काल मतलब कि 16वीं शताब्दी से 1600 से 1947 तक, 1947 तक हमारे यहाँ भारत में किस तरीके से महलों का निर्माण हुआ, किस शैली से हुआ, तो वो आज हम डिस्कस करेंगे। उस डिस्कस से पहले आपसे मैं चाहूँगा प्लीज़ हमारा ये बटन आ रहा है सब्सक्राइब का, बेल आइकन, प्लीज़ इसको लाइक और बटन को दबा दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। art & culture हमारा चल रहा है। आधुनिक काल की हम स्थापत्य कला देखेंगे, किसकी? आधुनिक काल की, ठीक है, मॉडर्न, मॉडर्न एरा की हम देखेंगे स्थापत्य कला। तो बहुत आसान है, आप लोगों को पता है यूरोप एक महाद्वीप है, यूरोप एक महाद्वीप है। यूरोप महाद्वीप में पुर्तगाल एक देश है, जैसे कि आप लोगों को पता है। ऐसी आपके डच हैं पुर्तगाल में, ऐसी आपके अंग्रेज हैं और आपके फ्रांसीसी हैं। तो 16वीं शताब्दी, ये मैं जो बात करूंगा मोटा मोटा 14वीं और 15वीं और 16वीं शताब्दी की बात करूंगा, लगभग अब से 400, 500, 600 साल पहले। पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी और भी हैं, लेकिन मैंने मोटा मोटा ले लिया आपका। ये देश वहां पर थे। तो यहाँ पे यूरोप के अंदर कुछ घर बनते होंगे, कुछ महल बनते होंगे, कुछ भवन बनते होंगे। तो वहाँ पर जिस भवन के वो जो निर्माण होते थे वो किन किन शैलियों से होते थे, वो शैली हम डिस्कस करेंगे अभी, फिर हम भारत में इसकी एंट्री करवाएंगे। जैसे कि आपने सु-, नहीं सुना हो तो सुन लीजिए, एक आइबेरियन शैली थी, ठीक है, आइबेरियन शैली। ऐसी है आपकी बरोक शैली, ठीक है, बरोक शैली। ये सारी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको शैली बता रहा हूँ, और ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, गोथिक शैली। अब ये मैं यूरोप की बात कर रहा हूँ, अभी भारत में भी प्रवेश करेंगे। आइबेरियन शैली जो है इसका एक तरीका होता था, इसमें क्या होता था, आइबेरियन शैली जितनी भी होंगी उसमें जो प्रमुख सामग्री का जो प्रयोग होता था, प्रमुख सामग्री का प्रयोग होता था भवन बनाने के लिए, तो भवन बनाने के लिए प्रमुख सामग्री का जो प्रयोग होता था वो ईंट का प्रयोग होता था। लेकिन छत और सीढ़ियाँ बनाने के लिए, छत और सीढ़ियाँ बनाने के लिए ये क्या प्रयोग करते थे, लकड़ी का प्रयोग करते थे। किसका? लकड़ी का, वुड का प्रयोग करते थे। फिर एक बार सुन लीजिएगा, आइबेरियन शैली जो यूरोप के अंदर थी यूरोप में भी पर्टिकुलर पुर्तगाल के अंदर थी। पुर्तगाल ये देश हैं अलग अलग इस यूरोप महाद्वीप के अंदर बहुत सारे देश हैं, उसमें पुर्तगाल है। तो ये पुर्तगाल की मैं बात कर रहा हूँ मेन, हालांकि यूरोप में थी लेकिन पर्टिकुलर जो है भारत में जो श्रेय जाएगा वो पुर्तगाली को जाएगा, क्योंकि पुर्तगाल लेकर आए थे। तो आइबेरियन शैली जो है भवन जो है ईंटों से, छत लकड़ी से और सीढ़ियाँ लकड़ी से निर्माण होता था। वो कैसी शैली, कौन सी शैली थी? आइबेरियन शैली थी। बरोक शैली जो थी आपकी चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी में, सॉरी पंद्रहवीं जो है सोलहवीं कर लेते हैं, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में ये आपका एक बहुत ज़्यादा कलात्मक शैली थी। कलात्मक का मतलब बहुत अलग आर्ट तरीके से कलात्मक शैली थी बहुत ज़्यादा, और ये आपकी यूरोप में प्रचलित थी। यूरोप में क्या थी? प्रचलित थी। गोथिक शैली सुन लीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत काम की है। इस शैली में क्या होता था, ये सबसे पहले जो है जर्मन जो एक देश है इसके अंदर, यूरोप के अंदर एक जाति थी उसकी गोथ, गोथ जाति थी, उसके द्वारा जो लाई गई थी ये गोथिक शैली लाई गई थी, उसके द्वारा ये गोथिक शैली लाई गई थी। गोथ जाति थी, उस जाति के द्वारा इसका आविर्भाव हुआ या फिर इसका लेकर आना हुआ, तो वो गोथिक शैली कहलाई। इसमें क्या होता था, इसमें तीन, तीन मेहराब, ठीक है, तीन मेहराब होते थे आपके, और, और क्या होता था, खिड़की होती थी, खिड़की इसमें कांच की होती थी, खिड़की कांच की होती थी। और आपका इसमें जो प्रयोग होता था आपका इसी तरीके से इसमें प्रयोग होता था पतले ऊंचे शिखर, पतले ऊंचे शिखर का प्रयोग होता था, पचल-, पतले ऊंचे शिखर। अभी आपकी समझ में नहीं आए हुए कि क्या होता है गोथिक, समझा देता हूं। गोथिक, गोथ जाति थी जर्मन के अंदर, उसके द्वारा लाई गई थी तो गोथिक शैली कहलाई। इसका मुख्य क्या था, तीन मेहराब, खिड़की कांच, पतले ऊंचे शिखर, ये सारी चीजें समझते हैं किस तरीके से डायग्राम के थ्रू। ये आपका एक हो गया, ये आपका दो हो गया और आपका ये तीन हो गया। ये, ये अगर आपको अब इमेज बन रही हो तो देखो, यहां पर ये, यहां पर ये और यहां पर ये, ये इस तरीके के भवन, बन, भवन बनने लगे थे, या भवन बनते थे कहां पर, पुर्तगाल के अंदर। किस शैली का प्रयोग होता था वहां पर, गोथिक शैली। अभी भारत में मैं कोई बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ वहां की बात कर रहा हूं। तीन मेहराब हो गए, एक दो तीन, ठीक है। और ये मेहराब जो होते थे नुकी, ये नुकीले होते थे, आप देख रहे होंगे नुकीले। पहले कैसे होते थे, इससे पहले जो शैली थी मुगल शैली में वो आपके होते थे चौड़े, लेकिन इसमें क्या है, नुकीले निकल कर आए। तो गोथिक शैली में जो मेहराब बनते थे वो नुकीले होते थे। कांच की खिड़की, दूसरा पॉइंट। पतले ऊंचे शिखर, पतले ऊंचे शिखर, ऊंचे होते थे, ठीक है, और ऊंचे कर लेते हैं, पतले ऊंचे शिखर होते थे।
तो मैं आपसे कह रहा हूं ये गोथिक शैली जो कहां पर थी, आपके पुर्तगाल के अंदर थी या फिर पूरे यूरोप के अंदर थी। ये तीनों शैली आप समझ गए होंगे, बरोक शैली, आइबेरियन शैली और गोथिक शैली। अब ये पुर्तगाल में या फिर यूरोप के अंदर है। अब मुझे बताइए यूरोप के अंदर है, अब ये सब यूरोपियन लोग भारत में आएंगे सोलहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में। क्यों? क्योंकि भारत एक समृद्ध देश था उस टाइम पर, हर चीज़ में, मसालों को लेकर हो चाहे आपका वो व्यापार हो, बहुत ज़्यादा यहाँ से कर कोई हर कोई करना चाहता था। तो पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में जब इन्होंने आना स्टार्ट किया तो ये व्यापार के उद्देश्य से यहाँ पर आए। तो व्यापार आने के बाद इन्हें बसना पड़ेगा पहले, क्योंकि ये एक दिन का आना जाना नहीं होता था, कहीं कहीं महीने लगते थे आने में भी और जाने में भी, कहीं कहीं साल लग जाते थे आने जाने में। तो इनको क्या करना था, यहाँ पर रहना था। इनको क्या करना था, यहाँ पर रहना था। तो रहने के लिए क्या बनाएंगे, अपने घर बनाना शुरू करेंगे। तो वो घर बनाना जो शुरू करेंगे वो इन्हीं शैलियों का प्रयोग करेंगे। किन शैलियों का? ये जो शैली मैंने आपको बताई है, बरोक शैली, आइबेरियन शैली और ये जितनी भी शैली मैंने आपको बताई है। तो सबसे पहले जो मैं बता देता हूँ, ये पुर्तगाली आए, क्योंकि पुर्तगाल मैंने सबसे ऊपर लिखा था, क्यों? क्योंकि सबसे पहले आए, तो यही शैली लेकर आएंगे जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। बाद वाले भी लाएंगे, लेकिन जो शुरू में लेकर आए हैं वो हम पढ़ लेते हैं। जैसे इनके द्वारा जो है उल्लेखनीय, जो याद करने लायक उल्लेखनीय निर्माण किन के द्वारा? पुर्तगाल के द्वारा। क्योंकि बेटा आपको पता है जब ये व्यापार करने आएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर रहेंगे आगे, तो ये कुछ भवनों का निर्माण करेंगे, तो इन्हीं शैलियों का प्रयोग करेंगे। इन्हें भारत की इंडो इस्लामिक शैली से मतलब नहीं है, भारत की जो और प्रचलित शैलियाँ उनसे मतलब नहीं है, सल्तनत साम्राज्य जो भी मैंने आपको बताई है उनसे मतलब नहीं है, अपनी तरीके से बनाएंगे। तो वो कुछ उल्लेखनीय निर्माण है जो आपको पता होने चाहिए। जैसे नंबर एक आपका गोवा, गोवा में, गोवा में जो है आपका से कैथेड्रल, गोवा में से, से कैथेड्रल, ठीक है, गोवा में से कैथेड्रल जो है आपका पुर्तगालियों के द्वारा लेकर आया गया था। ये जगह है गोवा के अंदर, अगर आप नेट पे डालोगे तो एकदम निकल कर आएगा। तो ये गोवा के अंदर से कैथेड्रल जो है पुर्तगालियों ने बनवाया था, और ये किस शैली से बना था? गोथिक शैली से। किस शैली से? गोथिक शैली से। अब आपको पता है अगर गोथिक शैली से बना होगा तो इस तरीके से बना होगा, क्योंकि गोथिक शैली आपकी ये है, तो गोथिक शैली से बना है तो इस शैली से बना होगा। इसकी एक खास बात थी से कैथेड्रल में, इसमें एक घंटा लगा हुआ था, घंटा बेल, जिसको विशाल घंटा बोलते थे या फिर गोल्डन बेल भी बोलते थे, गोल्डन बेल भी बोलते थे, ठीक है। तो गोवा के अंदर आपका से कैथेड्रल बना हुआ है, पुर्तगालियों ने बनवाया था, सबसे पहले पुर्तगाली आए थे। गोथिक शैली मतलब कि ये तरीके से बना हुआ हुआ, इसके साथ ये फिट कर लीजिएगा आप। विशाल घंटा लगा था जिसे गोल्डन बेल भी कहते थे। ये पहला उल्लेखनीय निर्माण है। अब दूसरा उल्लेखनीय निर्माण देखते हैं आपका कास्टे डे अगुआदा, कास्टेला डे अगुआदा, ये आपका मुंबई के अंदर है। दूसरा पॉइंट कास्टेला डे अगुआदा, अगुआदा ये आपका मुंबई के अंदर है, ठीक है। ये आपका किसके अंदर है? मुंबई के अंदर, कासला डे अगुआदा ये मुंबई के अंदर है। इन्हीं शैलियों का प्रयोग करके इनको बनाया गया था कासला डे अगुआदा को, इन्हीं शैलियों का प्रयोग करके, ठीक है। अगला जो है आपका बोम जीसस, बोम जीसस का, जीसस मतलब ईसा मसीह, बोम जीसस का वसीलस, वसी, वसीलस, बोम जीसस का वसीलस आपका ये बनाया गया था। इसका जो मतलब था एक तरीके से जगह है पवित्र ईसा मसीह, क्या नाम है? पवित्र ईसा मसीह, ठीक है। पवित्र ईसा मसीह आपका ये जो बनाया गया था 1604 में बनाया गया था। और इस शैली में जो प्रयोग किया गया था वो बरोक शैली, बरोक शैली का प्रयोग किया गया था। बरोक शैली का मतलब बहुत कलात्मक ढंग से इसको बनाया गया था जो आपका ये बनाया गया था। तो कास्टेला डे अगुआदा मुंबई के अंदर है, ये भी आपका पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था। बोम जीसस का वसीलस मतलब कि पवित्र ईसा मसीह बरोक शैली में निर्मित है, ये 1604 में, ये भी आपका किसके द्वारा बनवाया गया था? पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था। ये इंपॉर्टेंट्स है जो आपको ध्यान रखने हैं। तो बॉम्बे हो गया, गोवा हो गया। देखो बॉम्बे गोवा और ये चीज़ क्यों बता रहा हूँ मैं, इसको भी समझ लीजिएगा, क्योंकि ये आपका इस तरीके से आए थे, इस तरफ से, इधर से समुद्र के रास्ते से आए थे। तो यहाँ पर गोवा में, बॉम्बे में और द्वीप पर, दमन द्वीप पर इन्होंने अधिकार किया था। तो बॉम्बे में निर्मित चीज़ देख ली आपका, गोवा में निर्मित चीज़ देख ली। अब देखते हैं द्वीप में, द्वीप कौन सा? दमन द्वीप जो है आपका, दमन द्वीप। उस द्वीप में जो है आपके इसने द्वीप के किले निर्माण किए थे, द्वीप किले का निर्माण, बहुत सारे द्वीप किले का निर्माण किया था इन्होंने, ठीक है। द्वीप किले का निर्माण में इसका जो परिसर है, जैसे ये द्वीप किले का निर्माण है पूरा, इसके परिसर में, इसके परिसर में थॉमस चर्च था, सेंट थॉमस चर्च, और ऐसी इसके किले में जो है आपका सेंट पॉल चर्च का निर्माण किया गया था। Saint Thomas church, Saint Paul church, किसके उसमें आपका इसी के जो है द्वीप में जो आपका द्वीप किले का निर्माण किया गया था, थॉमस चर्च और सेंट पॉल चर्च इसके परिसर में बनाया गया था, जो आपका पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था। तो मैं आपसे कह रहा हूँ स्टार्टिंग में जो आपके पुर्तगाली आए थे, तो पुर्तगाली जब स्टार्टिंग में आए थे तो उन्होंने अपने द्वारा गोवा में आपका, इसी तरीके से आपका बॉम्बे में, दमन दीव में, ये सब शैलियों का निर्माण किया था। और वो जो शैली थी आपकी बरोक शैली, आइबेरियन शैली और गोथिक स्थापत्य। और ये जो बनाया था, तो ये जो आपकी कहलाई थी पुर्तगाली, जो बनाया था ये पुर्तगाली गोथिक शैली, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं आगे भी आएंगे तो वो अंग्रेज गोथिक शैली कहलाएगी। पुर्तगाली आए हैं, लेकर आए हैं तो पुर्तगाली गोथिक शैली है, अंग्रेज लाए हैं तो अंग्रेज गोथिक शैली कहलाएगी। तो आपका इसमें जो है पुर्तगाली में इतना ही है। एक और समझ लेते हैं जो छोटा है, क्योंकि आपको पता है पुर्तगाली भले ही भारत में रहे हैं लेकिन इनका प्रभाव जो है अंग्रेजों ने कम कर दिया था। अंग्रेज एक शक्ति उभर कर बनकर आए थे, बाकी जितने भी यूरोप से आए थे लोग उनका प्रभाव एक टाइम में समाप्त कर दिया था अंग्रेजों ने। फ्रांसीसी थे आपके, फ्रांसीसी हालांकि बीच में अंग्रेज भी आए थे तो अंग्रेज का कुछ ज़्यादा है तो अंग्रेज को अलग से पढ़ेंगे। फ्रांसीसी जब आए थे तो इन्होंने जो है एक नगर बसाया था पांडिचेरी, एक नगर बसाया था पांडिचेरी और दूसरा नगर बसाया था चंद्रनगर। पांडिचेरी आपका दक्षिण भारत में है, जो आपको आज भी पता होगा, यूटी है हमारी, और चंद्रनगर आपका वेस्ट बंगाल में है। तो फ्रांसीसी आए थे तो ये भी इन्हीं शैली का प्रयोग कर रहे थे लगभग, और इस शैली में इन्होंने जो है आपका और भी कुछ कार्य किए थे। जैसे आप लोगों को मैं बता देता हूं कि इन्होंने जो है कुछ चर्चों का निर्माण किया था, चर्चों का, और जो उस चर्च का जो निर्माण किया था, एक इनकी योजना थी कार्टेशियन, कार्टेशियन ग्रिड योजना, मतलब कि कार्टेशियन ग्रिड योजना का मतलब जालीनुमा संरचना इन्होंने बहुत बनाई थी, जालीनुमा संरचना। तो इन्होंने जो है फ्रांसीसियों ने चर्चों का निर्माण किया था, तो वो चर्च आपके बहुत मुख्य हैं जो आपको याद रखने हैं। जीसस का सेक्रेड हार्ट चर्च, जीसस का sacred heart sorry heart church. इसी तरीके से दूसरा और है सेक्रेड हार्ट चर्च। ये तो आप देख रहे हो ये चर्चों का इन्होंने निर्माण किया गया था। ये जो बनाया था आपका इन्होंने पौंडीचेरी में बनाया था, और ये जो बनाया था आपका चंद्रनगर में बनाया था। जीसस का सेक्रेड हार्ट चर्च जो है आपका पौंडीचेरी में बनाया था, और सेक्रेड हार्ट चर्च जो है इन्होंने चंद्रनगर में बनाया था। और इसमें जो है इनका मुख्य याद रखना कार्टेशियन ग्रिड योजना, मतलब कि जालीनुमा संरचना का इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रयोग किया था। तो आज के लिए हम सिर्फ इतना ही रखेंगे। आपको इसमें जो मुख्य चीज़ें याद रखनी है वो रखनी है आपकी आइबेरियन शैली। आइबेरियन शैली के साथ आपको जो रखना है, आपको बरोक शैली रखना है याद, आपको गोथिक स्थापत्य शैली याद रखना है, और आपका ये कार्टेशियन। भारत में आए तो भारत में इन्होंने जो निर्माण किया पुर्तगालियों ने, वो देख लिया हमने जो मुख्य था, ये थोड़ा बहुत मुख्य था तो थोड़ा बहुत देख लिया। अगली क्लास में हम देखेंगे अंग्रेजों का, जो अंग्रेजों ने आके अपना यहाँ पे पूरा स्थायित स्थापित किया, अपना आपको पूरी तरीके से यहाँ पे शासन चलाया, तो उनका कुछ ज़्यादा डिटेल है तो उसको अलग से समझेंगे। आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you so much. और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करते रहिएगा। चलिए thank you.